गोर नानक जिन सुनयां पिक्या से फिर गर बहास ना परियारे गोर नानक जिन सुनयां पिक्या से फिर गर बहास ना परियारे वाह ग्रुजी का खालसा वाह ग्रुजी की फत्र गरीब नवाच गरुगरंद साहिब सत्गरु सचे पाथशा जी दे पावन दर बार दियां हाजरियां पर रही गरुजी स्वारी साथ संगजी यो अकाल पर खुआई गरुजी ने अपार बक्षिश किर्पा कीती है सत्गरु महराई दी अमरत मई पावन बानी दे पाथ कीरतन राही सत्गरु दे पावन उपदेश नारसांच बना के आप जी अपने जीवन दियां इना कडियां नो सफलें ते सार्थक बना रहे हो नौवे पाथशा गुरु तेक बहादर साहिब सत्गरु जी दी उचारन कीती होई मबारक बानी सत्गरु दे पावन सलोक जो रोजाना शाम दे दिवाना वेच आपां विचारन दायतन कर दे हाँ पिछले सलोकां वेच जिना दी विचार आपां पहले दिवाना वेच कीती है महराज नौवे पाथशा जी ने मनुकी जीवन दियां कुछ ऐसियां कटनावां जड़ियां के पढ़कना दे रूप वेच वापर दियां ने पढ़कना तो पावे थे मान सकात मक अशान्ती तो है पढ़कना दा कारण जो सत्गरु गरु तेग बहादर महराज जी ने बियान कीता ओ वकारां दी खेच है ममता मो जहां जिसनो सत्गरु ने संखेव शब्दां चिके है माया कारण तावही मूर्ख लोग अजान ते नार दी नार सत्गरु जी ने मनुक नो याद भी करवाया है के मनुक दा ये समा जड़ा जीवन दा बड़ा दुर्लाबते बड़ा कीमती है इसलिए सत्गरु जी आकदे ने भी ये दुर्लाबते कीमती समा बिर्था जनम सिरान विर्थ बतीतो रिया है पढ़कना दे विच अठाई सलोक आपां पहले दिवाना विच विचारन दा यतन कीता है इस तो गलेरे सलोक दा पाठ है सत्गरु फरमाउदे ने जो प्रानी नेस देन पहजै रूप राम तेह जान हार जान हार अंतर नहीं नानक साची मान गुरु गरंसा महराई दी पावन बाणी विच सत्गरु फरमाउदे ने जिन हर जब्या से हर होए हर मिल्या केल केला ली मनुक दी सुर्तदा वहाज सपासेवल हुंदा है मनुकी जीवन दी कार्तवी उससे तरह दी कड़ी जान दी है जैसी मनशा तैसी दशा जी हो जा मनुक दा चिंतन उन्दा हो जाई मनुक दा आपना किरदार आपना जीवन आपनी आतम कमान सकदशा मनुक दा वहार कर्म हर चीज जड़ी उस तरह दी कड़ी जान दी जी चिंतन वाड़ा है ता जीवन दी उस सारी जा कार्तवी उससे तरीके दी होएगे लोख सईद इशावेच सफर करेगा गुरू गरंसा महराईदी मुबारक बाणी ने इस गलनों बड़ा उबाहर के बियान कीता है ते इते गुरू नौवे पाथशा महराज के इन देने जेड़ा प्राणी जेड़ा मनुख नेस देन पजाए नेस देन देपावे देन रात पाव काउंटी निउ लगाता हर वेले हर वकत पजैदा मतलब है पजदा है यद करदा है चेते करदा है उग की हुप जाओ बन जानदा है रूप राम तेह जान उसनों परमेशर दा रूप जानो क्योंकि जिस पासे वालो सफर कर रहे हैं उन्हें पहुंचना होते ही है उन्हें कदे इस तरह ते नहीं नहुंदा मनुक जाता पूरुब दिशा नू रहा होवे ते सोचे भी पच्छम वाले जड़ी मंजल है जिस बाबत मैं पढ़े है जा सुने है महुथे पहुंच जामा जिस पासे वालो दा सफर है जिस दिशा वाल पहुंचे गवी उद्दर नहीं हो उन गुरु पादशा बाणी वेच ऐसे नू इसे पामनो केंदे नू भी साड़ी जिन्दगी दी कोशिश के डियां गलना लई है एक कुदा हरन देंदा हाँ जिवें आपकल दे दिवान वेच महराई दाए सलोक विचारे है जो सुख काओ चाहें सदा शर्न राम की ले उन इससे तो यसी एक परतीक लै लही है भी साड़ी दोड़ पाजते कोशिश का दे लही है सुख लही एम जड़ है, टीचा जड़ है, मकसद जड़ हो सुख है ते प्रैक्टिस कादी हो रही है जिड़ा वे आस हो रहे है जिड़ा सफर हो रहे हो इसके केस पासे वल हो रहे है वो दुख वल हो रहे है मुश्कल मनुकी जीवन दी एह है कि मनुक जिड़ा सफर कर रहे है वो अपने सफर दी विचार कर लिए तियार नी काड़ा बहुत है तेजी वेच है वो एक हैंद है अभी मेरे सफर बाबत मैंनों ना पुछो मैं दौड़ते रहा ना मैं चालते रहा ना मैं कोशिशते कर रहा ना पर गुरू साब ही ते समझा उना चाहूं देने यह तुम अपना टीचा अपना मकसद सोख में थे है गल्द नहीं पर तेनों समझ उनी चाहिए अभी तुम सफर के सपासे कर रहे हैं कि वाके ही तेरा सफर सोख वाली है जेड़ा तुदम कर दा हैं जेड़ा यतन कर दा हैं जेड़ी मेंत कर दा हैं कि वो साचमोचो प्रेक्टेस हो अभे आस तेरा सोख वाला है कि दुख वाला है इत्थी मुश्कल है सद्गुरु महराज के ने जिड़ा तू अब आस करदा है जिड़ा तू प्रैक्टिस करदा है जिड़ा तू चिंतन करदा है वो सारा ही दोख पैदा करने वाड़ा है वो दे चुछ सोख नहीं निकल सकता चौदा तू कुछ हो रहें ते कार्ज कुछ हो रहें महराज ने बाणी विचे भी वाग कहे ना बीजे बेख मंगए अमरत वेखो ए नयो जिड़ा बीज कोई बीजेगा फसल भी ओह ज़ी होएगी जिव फसल पाके जाये ते फ़ड़ भी ओह ज़ी निकलेगा जिड़ा तर्तीदा सुबाओ तर्म है तर्तीदा कनून है नियम है जिड़ा बीज जसी पावां के फसल हो ही होएगी ते फ़ड़ भी हो दे अकौर्डिंग हो दे मताबक ही होएगा ए नहीं हो सकदा भी बीज जसी कोई पाईए ते तवक्व उमीद किसे और चीज दी करिये जिसनो बाबा शेख फरीज साब आख देने फरीदा लोड़ा दाक बिजाओरियां कुछ जगा दे पाड़ मशूर हों देने बिजाओर दियां दाकां बढ़ियां मशूर सान। बाबा शेख फरीज साब जिकर कर देने लोड़ा चौंदा है उमीद करदा है इच्छा करदा है किकर दा बीज पाया है तो उदे उखाड़ेंगी पाउदा फ़ली पूँतो है गाते उन्हों जड़ा फ़ल लगदा हुई लगए उन्हों दाखा नहीं लग सकती है हंड़े उनकताएंदा कात उन रहा है लगे जड़ा थाओउगी उन अपने सुबा मताबक ही सरी उन्हों सुखायेंगी उन रेशम वर्गा मुलाइम जड़ा रेशम वर्गा सुखुन होदे तो हासल नहीं हो सकता उदा सुबावकर है उदा सुबावकर है इत्युन वाबा शेख उरी साब ने एस उदा हरनवेच की दसे है भी असी जो प्रैक्टिस कर दे हैं फालवी उदे अकॉर्डिंग ने कर नतीजा उदे मताबक होना है इसलिए मनोखनों आपने अबे आस आपने करम वाल सबतों पहिला ते आन दें दी लोड़ा भी जे उदा करम सुचजा है ते फाल जान नतीजा भी सुचजा ही होएगा तो महराज पात्षा आख दे ने जेड़ा पाज़दा ही प्रमेशर नूँ आए वो रूप वियोदा ही होएगा ते जेड़ा उस प्रमेशर दे सर्व वयापी अकाल पुर्ख दे गुणा दा चिंतन शड़के अवगणा नू चितवेगा उस जीवन दी वे उस से तरह दी होएगा काम नू याद करनवादा काम रूप होएगा करोद नू सलौन वादा जान चिंतन करनवादा ने तो सद्गरु आखदे ने जिन्में अंतर करोद चंडाड उनू चंडाडदी संगेघा देती है इस तरह महराज आखदे ने हार जान हार अंतर नहीं नानक साची मान हे पाई एस विचार मूँ सची करके मन ले पी जिड़ा रूप राम हो जानदा है उदे वेच ते प्रमेशर वेच कोई पेद नहीं उदे ही रूप है उदे ही प्रती बेंब है सत्गरु आखदे फिरोदे वेच उन्नु रबवारगा रबवारगा ही जान सत्गरु दी बाणी वेचे वहा कहूँ दा है सफल जनम हर जानका उपजया जिन कीनो सौत बेदाता महराज कहन देने वो रबदे पुत्तर बन जान बाबा रवदास साब जे शब्द वेचे पंक्तियाने संत तुझी तान वो कि देने वैसे थे प्रमेशर रब अकाल पुर्ख जिस दी सलोता सी तरम गरंथा में चुपड़ देया वो प्रमेशर निराकार है कोई अकारवाड़ी वस्तुने प्योंनों सी वेखी है ते कई भी ओए हो जए है उता जोत रूप है चेतन रूप है ते हर जगा ते है पर कहीं देने भी जे प्रमेशर दे होन दा साड़े वर गया गयानी जीवान नो अब आब आस अनपब उन्दा है तो को जैसे उत्म जीवन वाले पुर्खां दी नेड़ता वेच जाके होन दे ते मैं उन्दान नो बाबर वदास साब कहें दे मैं जे उन्दान दी शुबा करनी हो वे न ऐसे पुर्खां दी ते मैं एक कमांगा ये जड़ा सरीर है संत तुझी तान ये उस जोत दा सरीर है उदे वजूद नो परगट कर देने बंदे उदी दास से पहुंदेने क्योंके ने जीवया ते मानया है संत तुझी तान संगत प्रान सत संगी जड़े ने ये उदा रूप ने ते जड़ी संगत है उदे प्राण ने उदे सान है उदी रूप है तो सेव सत्गुरु महराज आख़दे ने मान माया मैं फद रहियो बिसरियो गोबिंद नाम कहो नानक बिन हर पजन जीवन कौने कामा पर जेसदा मान उनों पहले वेच जिकर कीता है भी जेड़ा मान करके सुर्थ करके रबी गुणा ना लेक सुरु हुंदा है वो रब रूप है ते सत्गुरु है थे आख़दे ने पर जनादा मान माया मैं फद रहियो बंदे होया फसे होया माया दी फाही वेच पया होया महराज केंदे उनना नों करकी उनने बिसरियो गोबिंद ना उननों स्रिष्टी दे सिर्जनार गोबिंद पयाव सिर्जनार दा एसास ही नहीं पी एक सिर्जन सत्ता भी है वो सारे वेच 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 पक भी है उना दा मान कुथाएं फसयाफ है ते सद्गौरू आछ दे कहो नानक बेन हरपाजन जीवन कउने काम उना दा जीवन केड़े काम है उना दा जीवन केसले खे है वैसे दो तरह दे स्वाल गुरुबाणी ने एक जगा ते सत्गुरु ने ऐसे जीवन दी गाल कई जिते सत्गुरु आकदे ने जान पार उपकारी आए जी दान दे पगती लाएन हरसें लाएन मिलाए गुरुबाणी दा मनना है वेकुन अपाँ फालदार बूटा लओने अपने कारवेच है ते उन जे लाया ये सुमीद ना लगया पि ये नो फाल लगएगा ते फाल लगे ना कोई बिमारी कोई रोग कोई ऐसी वज़ा कोई कारण बन जाए पि ये उनो फाल ना पवे ते आसी सोच दें भी साठी उमीद खरी नहीं हो सकी साठी इच्छा मताबक काम नहीं हो सकी भी बीज भी बीजया पवदे नो पालया भी इनो बचाया भी किन्ने सालां दी मेनत कीती पर इनो फाली नहीं पिया ते इस बूटे नो लाया ते पालया ही इसकर के गया सीवे तो फाड मिलेगा कोई फोलदार आप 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 आपने कारवेच बूटा लवने आप ते उसनो फोली ना पैण जननी के जो उमीद हो दे तो कीती जान दी उमीद दे उते वो चीज खरी ना उतर सके ते सनो वदो लगन लग जानी तसी के ने ने थाएं के रहे ते ऐसे बूटे जा रोखनो अप आप वड़ भी देने अप उट भी देने भी दा लावता होया नी चलो कुछ होर करके देख दे सद्गरू बाणी वे चाकते जिनी ऐसा हर ना ना चेतियों से काहे जागाए राम राजे एक मनुख दा स्रीर मनुखी जामा मनुखी जीवन ते नों हासल होया है पर तेरे तो तवक्वत उम्ईद कीती जानी है कि तेरा कर्म तेरा वियार तेरा स्वावी एक मनुख वर गई होया पर जिस वेड़े उस मनुख दे विचों पशू बिरतिया पारी हो के उदा कर्म उदा विहार उदा कर्म जेड़ा है उदी सोचन शक्त सबो को ज़ पशूआं दे तालते चलेया जाना नीमे पदर ते डिक जाना ते स्वालते करना बंदा है सिकाहे जागा है की लाब होया इस जगत वे चौण दा की अर्थ निकले या ये मनुखा जीवन अखवाउंदा की अर्थ निकले या एसे नोई सद्गरु महराज के अंदे ने जीवन कौन है काम किस लेखे रिया जीवन किस अर्थ रिया जीवन की लाब होया इस जीवन दा तो इसे करके गुरु सहिबान ने जीवन दाएक परपज एक मकसद में थे तो है साच रूप ओके जीना के वन सचयारा होया है कि वो कौड़ तुट़ पाल महराज तरम दे जिन्ने भी अर्थ करनगे दे अकॉर्डिंग करनगे पगती दे अर्थ भी दे अकॉर्डिंग ओनगे प्रैक्टिस भी इसे दी दसनगे भी मैं जड़ी प्रैक्टिस दासरे हां वो केस का मलेई है कि मैं सचयारा होई है कि वो कुड़ तुट़ पाल हुकम रजाई चलना नानक लिखे आना ते जेड़ा एस टीचे तक नहीं पहुँचदा जा इस अभी आसदा प्रैक्टिस दा हिसा नहीं बनदा उन्हों मैं सवाल कर सकता जीवन कौने काम तेरा जीवन केस लेखे है केस सर्थ है केड़े काम आया तो महराज पाथशा प्रमाउदे ने प्रानी राम न चेताई माद माया के अंद कोहनान कू हर पजन बेन परत ताहें जाम फांद मनुख सर्व व्यापक प्रमेशर नू चेत दा नहीं जाने के उदा चेता नहीं कर दा जिस बाबत सहिब ने पंचम पाथशा ने के चेता ही थाँ चेत कि तेरे कुछ चिंतन सतह है ते चिंतन का वैसे मनुख दा समुचा जीवन जड़ा है यो दी सुर्ट दा ही प्रगटा है जिनों महराज बानी चेंदे जेही सुर्ट तेह रा जाए साड़े जीवन दा रस्ता साड़ी सुर्ट दे मताबक ही जो अदेख है ओही दृष्ट मान नों पैदा कर दी चेते चेते जो नहीं नजर आ रहा ओन नजर उने नों पैदा कर दा जी मैंपा कल दे दिवान वेच विचार कीती से पिछले सलोकां वेच पिए अद्रिष्ट सता जड़ी ओद्रिष्ट मान संसार नों सिर्जदी है मटीरियल तों ये सारिया चीज़ां बन दीआ उस सर्दीयां चल दीआ ने जी ड़़ख ख्याल है साड़े अंदर ओ किसे नों नजर थोड़ा हूं दा ओ ख्याल दा अकार किते बन दा है ओ ख्याल दा सरीर की है ओ ख्याल दा सरीर है सड़ा वे आर सड़ा कर्म विचार दा कोई अपना वजूद विखाई देन वाड़ा नहीं हुंदा पर विचार के होजे है ओ दा असर की है ओ मनुख दे वे आरतों मनुखदे स्रीरतों मनुखदे कमाईतों जिनों अपक कर्म कहीं नहीं है वो ते तो पता लगता है भी विचार सही है दे अंदर के गल्द है यह था थौट प्रोसेस के हो जाए यह दी सुर्थ केस रांगवेच रंगी होई है यह सलए ही गुरू महराज सचे पाथिशा जदों एबचन बानी वेच चेए दे नहीं जेस मनुखदा जेडा प्रानी रामनुचेते नहीं करदा जनी के राबदे चिंतन वेच नहीं है ओ की करदा है माद माया के अंद ओ अंद अगयांता वेच प्या हुआ माया दे नशे विच चूर होया मात तो पावे नशे विच उना अमल लाग जाना तो सत्रु के इंदे ने कहो नानक बेन हर पजन बेन परतता है जाम फांद इवे प्रमेशर दे पजनतों बेना उस दे गाड़ फांद फाई पह जान दी कास केस चीज दी जाम दी फाई आतमक मौद दी फाई वो अंदरूनी ताउर दे उते मौद दा गरसया होया है असी गुरू नानक मार आई दा जीवन पढ़ दे ना इस साखी पढ़ दे सुन दे सान पी महराज ने एक दिन पाई लेड ने वाकिया पी ये मुर्दा खाना है साखी ता एक तस्वीर उन दी है जी दे विचो असी साखी ता फ्रेम है जी दे विचो असी तस्वीर नो विखना हो कोई सुने हाँ कोई पैगाम कोई सिख्या कोई उपधेश जिड़ा साखी रूप विच साड़े समने है वो दा तात पहव की अभी गुरू नानक महराज पाई लेन इन वाक्ते ने विच जगत वेच मुर्दे हानी गुरू दा करताव की है गुर्मत दा आशा टीचा ते मकसद की है मुर्दे अनी नो खतम कर देना जिड़ा दिली जीवन पैदा करना संसाच ते गुरू दा करताव की गुरू शबद अरत ही है जिड़ा अग्यानता नो निगल जान दा है ते ग्यान दा परकाश कर दे जिड़ा साड़ी अग्यानता नो खतम करे ते साड़े अंदर ग्यान दा परकाश करे अग्यान ता मुर्दया नहीं है ते ग्यान जीवन ते ग्यान दे अरत गुरू दे उपदेश दे अकॉर्डिंग चलना है चेते चरखी जिड़ा गुरू साठे अंदर दी मौत भू खत्म कर दे जिड़ा साठे अंदर जीवन दे ता तो पैदा कर दे सजण फिजी कली ते जी रहे है ना सरीर करके जीरे सा आ रहे है नब चल रहे है काम कर रहे है अगला तो मियां जीरे है ना सरीर मर्या थोड़ी सी पर गुर्मत ने उसनों जीवन नहीं मने आ हाँ जेस वेले गुरू नानक माराई दी गुर्मत दे रंग वे चो जीवन रंगे गए ता गुर्मत संकलपा मताबक मन्या गया भी सजण जीवत हो गया सजण नु गुरू ने जीवन दान देता पुमिये नु गुरू ने जीवन दान देता जीवन दे अर्थ बदल गए, मौत दे अर्थ बदल गए मौत दे अर्थ गुर्बानी वे चिकले स्रीर कतल फिजी कली चलना ही नहीं जहां स्रीर दा नाश हो जाना ही मौत नहीं मौत दे अर्थ गुरु साब अपर उस पड़ दे आखां जीमां विसरे मर जाओं वैसे सानू किना कचेता हूं भै पर सरीर करके जी रहे उन्याना तो सद्गरु महराज जेते बक्षिश कर दे ने जाम अपांदो नो आत्म क मौत दी फाही पह जान दी उन मौत दा ग्रसे आफ रहे तो पादिशा जी फिर मौत दे ने सुख मैं बहुत संगी पहे दुख मैं संग न कोई कहो नानक हर भजमना अंत सहाई हो ए उन जिड़ा अग्यानता कारण माया दी फाही करके आत्म क मौत सहेड बैठ है ऐसे जीवदा संगी कौन बाण सागे दा साथ कौन है जिड़ा उन्हों बार कड ले आए एस सिचुएशन वेच्छों कोई है संग कोई आके आके भी मैं पुखा मार रहे हैं मेरी रोटी दा इंतिजा जो असी कर सकते हैं किसे नोग कपड़े दी जरूर तुपाए आपां अउखे सउखे होके हो दी ओवी लोड़ पूरी कर सकते बे करा हो वे उदे ले भी कोज़ पर बांद जिनने माटीरियल दे नार जुड़ियां चीज़ा हो कीतियां जा सकते हैं कोई रोगी हो वे डक्टर कुल चला जाएगा कोज ना कोज़ ओदी जितों तक साड़ी लिमट है असी सहाथा कर सकते हैं सानु कोई आके आके साड़ा कोई दोस्त मेतर जान पशान कोई सानु आके ति मैं विशे वकारांच ग्रसे आगया मेरी सहता करू साड़े कोई की चीज़ है जी दे नार लसी सहता करी इस स्वाल दा साड़े कोई की हल है कोई आके मेरा मान नहीं टेक दा मैंनो कोज दसो हाँ यदे थे वपार था बहुत दुनिया कर लें दी पर हाल की है की तकनीक है साड़े को तकनीक तो ही दसे गाना जिने जी के कोई बेखे है जिनु पता है पि ये तजर्बा कि में कीता जान दा है ते केड़ा तजर्बा मुकमल होया है ते केड़ा तजर्बा फेल होया है जिसने ए सब चीजानों तलाशियाते खोजे है उई दा सकेगा ना असी गलान आड़ अगले नो टरका सकदे हैं समा पास करके तोर सकदे हैं भी ठीक है आया है ते कुछ ना कुछ दसना ता पहे गई गई ना पर सचाई ही है भी बहुती वार साठे कोड किसे दे जीवन दे मसलियां दा हाल नहीं होंदा साठे सारें कोड ही नहीं होंदा और वड़े वड़े ग्यानी पुर्खां कोड भी नहीं होंदा क्यों नहीं होंदा क्योंकि किसे चीज दी जानकारी होना एक अलाइदा गाला है उस चीज दा तजर्बागंड आया होना एक अलाइदा गाला है गुरू महराज ने जो सनु दसे है वो महस जानकारी नहीं है बाबा कबीर साब ने जो किया यू तर्म गरांथा चो पढ़के कहता हुए जा सुनके सुना आके जा यस तरह iद दो दो कठा करके कहता हुए ऐसा ने उस सती ज्यान नहीं अपा के ने सती ज्यान जब पानी तो छला उठा दिया ना वो छला वरगा ज्यान नई वो डूंगी कोख वाड़ा ग्यान है इसे करके सी बाणी नू गुरु आखिया बाणी नू गुरु आखन दे पिछे साड़ी पामना साड़ा संकल्प की है पी गुर्म है आप समोई शब्द वरता है गुरु ने जो कुछ कतन कीता है उन्हें अपने आत्मक वजूद दी तलाश दा अनप वजेड़ा उसाड़ी नाड़ संजा कीता है सान्दू लगदा है गुरु नानक सा महराज अपने शब्द रूप वे चुप देश रूप वेच साड़ी सामने खलोते है ते सहायता भी होई कर सकनगे तो महराज ये थे आकड़े ने भी सोखदा वक्त होवे असी खोशगवार महूल होवे कोई विपदा ना होवे कोई मुश्कल ना होवे हुदों सारे ही साथी संगी साड़े कोल उन्देने हर कोई साड़े नेड़े टुक के बैना चाउंदा है साड़े नेडे होना चाहूंदा है साड़े नाल वरतना चाहूंदा है पर दोख मैं सांग ना कोई जड़ी दोख दी सिचुएशन है साड़ी होते साड़ा संगी कोई नहीं बंदा एक वार दो वार उदा सुवेत दुजा उसला दे देंदा है तो रोज दी ये खेट बन जाए ना फिर अगला भी किन दे दा तो रोज दा काम है मैं संसार चेनू आ उसला देनी थोड़ी आया मैं अपनी भी जिन्द की जीनी है उस बन्दे तो हौडी हौडी लोग दूर होने शुरू हो जाना है ते फिर एक तार ना बन जान दी है उस बन्दे दे परती भी ये अपसेट है इदा मतलब दे नेड़े जान दा कोई लाब नहीं इस तरह दी सिच्वेशन एक क्रियेट हो जान दी है मनुख़े आड़े दौरे तो गुरू महराज केंदे ने सोख में बहुत संगी पाए दोख में सांगना कोई फिर हजूर केंदे कहो नानक हार पाजमना अंत सहाई होई जिड़े तेरी भी पता है जिड़े तेरे दोखने उनाच केवल तेरा सहाई ओड़कनो अंत ओड़कनो अखीर निचोड़ दी गाले है पि तेरा सहाई काउन है हार पाजमना ही मेरे माना परमेशनु याद कारोदा चेता कारोई ही तेरा उड़कनु सहाएक है उस तो बिना कोई ने जीवन दा सोर्स ते सोमा होगा है उदी अबादत उदे गुण ही तेरे अंदर जिन्दा दिली दा पाव अहसास पैदा कर सक दे इना सलोकां विच महराज ने जो जीवन जुकत सानु बक्षिश कीती है वो साठे जीवन दा हिसा बन सके गुरू महराज हुईया पुलना चुकान दी किमा बक्षन आप सबना दा तानवाद अदब साथ गुरू फते नार सांज बनाओ वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फत्व